देश में कुरोना की तेज रफ्तार जारी एक दिन में 1,16,000 से जादा केस 290 लोगों की मौत महराश्टे में कुरोना केस सबसे जादा 36,365 केस सामने आए 36% का इजाफा 24 गंटे में 13 लोगों की जान गई महराश्टे में ओमिक्रोन वेरियन केस सभी 89 नए मामले पुष्टी कुल केस हो गए है और 797 मुंबई में कुरोना के 20,181 नए मामले सामने आए धारवी में 107 केस मिले है दिली में 24 गंटे में कुरोना के 15,000 से जादा लोग संक्रमित पाए गए 6 लोगों की जान गई यूपी में 24 गंटे में कुरोना के 3,000 से जादा नए मामले गौतम बुधनगर में सबसे जादा 600 मंगाल में कुरोना के 15,421 नए केस सामने आए 24 गंटे में 19 लोगों की बौत हुई तमिलाडो में 24 गंटे में कुरोना से 6,983 लोग संक्रमित पाए गए 11 लोगों की मौत कनाटक में कुरोना के 5,000 से जादा नए केस 24 गंटे में एक संक्रमित की मौत जारकन में कुरोना के 3,704 नए केस मिले हैं 24 गंटे में 4 लोगों की जान गई है बिहार में 21 जन्वरी तक स्कूल, कॉलेज और कोचिंग सेंटर रहेंगे बद सरकारी और प्राइवेट दफ्तरों में 50% स्टाफ को इजाज़त दिली सरकार ने नीजी स्कूलों में नरसरी एडमेशन के लिए दो हफ्ते तक बड़ाई डेडलाइन, कुरोना के चलते फिलाया फैसला कुरोना की वज़े से लखनों में जिम, स्विमिंग पूल, वाटर पाक बंद करने का आदेश, रेस्टरौन और सिनमागर 50% शमता के साथ चलेंगे लखनों में नाइट कर्फ्यू अब रात को 10 वज़े से सुबा 6 वज़े तक रहेगा, शादी समारों में अधिकतम 100 लोगों की अनुमती होगी चंडिगर में आज से रात को दस बजे से सुबा पांच बेर तक रहेगा नाइट कर्फियो अगले आदेश तक सभी सक्षन संस्थान जिम और स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स बंद रहेंगे राज्यकों केंदर सरकार की चित्थी हर जिले में कोवेट मैनेट्मेंट के लिए कंट्रोल रूम मनाने को कहा देश में अब तक कुरोना वैक्सिन की 149 करोड 57 लाग डोस दी गई गुरुवार को 85 लाग वैक्सिन लगाई गई पाबंदी बढ़ाने को लेकर बोली ममता बैनर जी कुरोना संकरवन को रोकने के लिए अगले 15 दिन में और पाबंदिया बढ़ाई जाएंगी अज सुप्रिम कोट में सभी जज अपने घर से वर्चूली करेंगे मामले की सुनवाई दस जन्वरी से सिर्फ जरूरी मामलों पर सुनवाई होगी पेम की सुरक्षा में चूख के मामले पर आज सुप्रिम कोट में सुनवाई होगी मुख्य नायदीश के गुवाई में तीन जजों की बेंच सुनवाई करेगी पेम के सुरक्षा चूक के मामले में एक्शन में ग्रह मंत्रा ले जांच के लिए तीन सदस्य कमिटी बनाए गई केंदर सचीवाले के सचीव सुधिर कुमार सकसेना करेंगे कमिटी के अद्धिक्षता आईबी के जॉइन डारेक्टर बलवीर सिंग और स्पीची के आईजी एस सुरेश भी शामिल होंगे केंदर कैबिनेट की बैटनक में सुरक्षा में चूक पर हुई चर्चा एक सवर में बोले मंत्री सुरक्षा के साथ खिलवार चिनता जलग मीटिंग के बाद केंदरी मंतरी अनुराक ठाकु ने कहा कि जानकारी जुटाने के बाद बड़े और कड़े कदम उठाए जाएंगे सुरक्षा में चुक पर राश्ट्रपती कोविन ने चिंता जताए पी-म से मुलाकात की संसद भवन में गांधी मूर्थी के सामने बीजेपी के संसद धड़ना देंगे पी-म के सुरक्षा में चुक का विरोध करेंगे अकाली दल के संग्रक्षक प्रकासिंग बादल ने काफिले को रोकने को गलत बताया जिला मुख्याल है जाने से रोकने पर किसान उस पुल पर पहुंच गए थे BKU करांतिकारी गुट के चीफ सुर्जी सिंग पुल का दावा PM के आने की बात कहेकर फिरोसपुर SSP ने हमें सड़क खाली करने को कहा था हमें लगा कि वो जूट बोल रहे हैं कॉंग्रेस सद्यक सोनिया गांधी ने तोड़ी चुपपी PM की सुरक्षा में चुप को बताया बड़ी लापरवाही सोनिया गांधी की सेम चर्णी को फटकार कहा कि मोधी पूरी देश के PM जिमेदार लोगों पर एक्शन ले PM की सुरक्षा में चुप पर इंडिया टीवी से बोली स्मृति इरानी CM चर्णी तो रिमोट कंट्रोल है महरा बनाकर गांधी परिवार ने पलला ज़ाड़ा स्मृति इरानी ने कहा कि कम से कम सोनिया गांधी ने माना कि कॉंग्रेस सरकार्न में गलती की है कॉंग्रेस की राजनिदिक आत्मा देर से जागी है कैप्टैन अमरंदर सिंग ने पंजाब में राश्टरपती साशन लगाने की मांग की कहा कि काईरों की तरह जिमेदारी से भाग रहे हैं CM चन्नी PM की लंबी उम्र की कामना के लिए देश पर में पूजा की गई दिल्ली के हनुमान मंतिर में प्रधान मंतिरी मोधी की लंबी आयू के लिए पूजा दिल्ली बीजेपी अदेख्ष आदेश गुपता ने महामित तुझाय जाप किया पशिमगाल की CM अमताब एनरजी आज PM मोधी के साथ करेंगी बैटक वर्चुली शामिल होंगी ये मोधी आज कुलकता के चितरंजन नाशनल कैंसर इंस्टिटूट के नएक कॉंपलेक्स का उधाटन करेंगे जॉर्निस बग टेस्ट में साथ विकेट से आरा भारत साथ आफ्रिका ने रचाए तियास वंडरर्स में दर्ज की अब तक की सबसे बड़ी चीट वंडरर्स में भारत को मिली पहली हार अब तक खेले गए 6 मैचों में नहीं हारा था भारत सिरीज में दोनों में टीमें अब एक एक की बराबरी पर